हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं filmykhichdi, मैं हूँ रूना आशीष और अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कि ये जो पवनदीप राजन साहब हैं ना, ये सबको बड़ा इमोशनल करके छोड़ते हैं। अभी लेटेस्ट कौन उनकी वजह से इमोशनल हुआ है, अगले कुछ मिनटों में वही आपको बताने वाली हूँ। आप वैसे तो जानते हैं कि इस बार जो स्पेशल होने वाला है वो है फादर्स डे स्पेशल, और एक और जो होगा वो आनंद जी आने वाले हैं, कल्याण जी आनंद जी स्पेशल, ये भी होने वाला है। अब ऐसे में हुआ ये कि आपके पवनदीप राजन साहब को जो गाना मिला है और जो गाना गा रहे हैं वो है जीवन से भरी तेरी आंखें, फिल्म सफ़र का सॉन्ग है ये। राजेश खन्ना पर ये पिक्चराइज़ किया गया है, किशोर कुमार साहब ने गाया है, इंदीवर साहब ने लिखा है। और जब ये वो गाना गा रहे थे पवनदीप, तब आनंद जी भाई की आंखें भीग गई। उन्होंने अपनी धर्मपत्नी को देखा, उनकी भी आंखें भीगी हुई थी। दोनों के बीच में शायद एक अनकहा सा, अनसेट सा कोई कॉन्वर्सेशन हुआ जिसे वही दोनों समझ रहे थे और बाकी सब महसूस कर रहे थे। वो जो एक इमोशनल मोमेंट था ना, सीरियसली यार, ये पवनदीप राजन की आवाज़ ऐसी है ना कि लोगों को इमोशनल करके छोड़ देती है, रुला देती है। और ऐसे में आनंद जी को सर्टनली अपने समय की कोई बात याद आई है जो वो शेयर भी करेंगे शायद। और इसके पहले का जो फादर्स डे स्पेशल है, मैं ऑलरेडी बोल चुकी हूँ अपनी एक स्टोरी में कि मैं रुमाल लेकर बैठने वाली हूँ, क्योंकि एक पिता अपने बच्चे को बढ़ता हुआ देखता है या फिर एक बच्चा जब अपने कामयाबी की सीढ़ियाँ चढ़ते हुए अपने पिता को सामने देखता है कि he is witnessing, he is a witness, तो वो जो मन के भाव निकलते हैं सर्टनली बहुत इमोशनल होने वाला है। मतलब एक फादर्स डे भी इमोशनल और कल्याण जी आनंद जी वाला स्पेशल जो होने वाला है उसमें भी पवनदीप सबको इमोशनल करने वाले हैं। अरे कितना इमोशनल करेगा यार। <laughs> This is what I really want to ask him now. अब इसके बीच एक और चीज़ आपको मैं बताना चाहती हूँ, वो ये है कि Indian idol 12 के सेट पर ये शायद पहली बार हो रहा होगा जब आनंद जी भाई और पवनदीप आमने सामने होने वाले हैं, रूबरू होने वाले हैं, एक ही छत के नीचे शूट करने वाले हैं। क्योंकि इसके पहले जब आनंद जी सेट पर आए थे तब आपके पवनदीप साहब जो हैं वो ख़राब स्वास्थ्य के चलते क्वारंटीन में थे। हालांकि परफॉर्म उन्होंने वहाँ से भी किया था, एक सफल और अच्छे कलाकार की सारी क्वालिटीज़ को दिखाते हुए। उस समय ओ साथी रे ये वाला गाना गाया था और दूसरा और इस दिल में क्या रखा है ये वाला गाना गाया था। हालांकि इस बार और इस दिल में क्या रखा है ये वाला गाना निहाल टोरो गा रहे हैं। तो तब जब उन्होंने ये वाला गाना गाया था तब neha kakkar को आप देख सकते हैं या फिर for that matter vishal dadlani या फिर एच आर को आप देख सकते हैं, तीनों इमोशनल हो गए थे। सब बोल रहे थे यार जल्दी आ जाओ, अच्छा नहीं लग रहा तुम्हारे बिना। कितना इमोशनल करता है ये। हाँ, और एक और चीज़ बताती हूँ, एक इन्फॉर्मेशन मेरे पास ये आई है कि आपके जो पवनदीप राजन साहब हैं उनको बहुत जल्दी आप बाबू मोशाय बोल सकते हैं। वो इसलिए क्योंकि वो bangali सीखना चाह रहे हैं और उनकी ट्रेनिंग फुल ऑन चल रही है। जब भी उनके पास टाइम होता है वो bangali सीख रहे हैं।
आपको बताना पड़ेगा क्या कि bangali वो किससे सीख रहे हैं? नहीं ना, बिल्कुल सही, आपने गेस अच्छे से किया है। Arunita is trying and teaching him अच्छे से bangali सीखना मिल जाए और बढ़िया है जी, अच्छी बात है। Friends, still I want to ask him, Pawandeep Rajan का ऐसा कौन सा मोमेंट या ऐसा कौन सा गाना था जब आप बहुत इमोशनल हो गए थे? मुझे तो सारे अच्छे लगते हैं। इनफैक्ट इस बार के जितने भी सिंगर्स हैं ना, सब एक से बढ़कर एक हैं, सभी बड़े कमाल का गाते हैं। लेकिन चलिए पवनदीप की बात हो रही है तो पवनदीप का फेवरेट सॉन्ग जो आपको पसंद है और आपका शायद कोई इससे इमोशन जुड़ा है या आपकी आंखें भीग गई हों, तो ज़रा लिख कर बताइए। जय हिंद।